Hello friends, welcome to my YouTube channel Knowledge Hub. दोस्तों, आज मैं आपके लिए Gmail के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर लेके आया हूं। हम सभी Gmail यूज़ करते हैं, बट जो फीचर मैं आपको बताने वाला हूं वो हम फ्रीक्वेंटली कभी नहीं यूज़ करते, बट वो फीचर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ज़्यादा देरी ना करते हुए दोस्तों आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो आज की वीडियो में हम पहला फीचर देखेंगे, that is signature. Signature दोस्तों, जैसे आप कोई ईमेल ड्राफ्ट करते हो, ईमेल में नीचे आप thanks and regards करके अपना नाम, डेजिग्नेशन, कंपनी नेम और आपने अपना लोगो सेट करते हो, जिसमें आप रिगार्ड्स के तौर पे लिखते हो, तो वो टेक्स्ट हमेशा कभी चेंज नहीं होता, वो हर ईमेल के लिए सेम होता है, आपका नाम, डेजिग्नेशन। तो दोस्तों उसको सेट करने के लिए हम सिग्नेचर सेट करते हैं ताकि आप जब भी कोई ईमेल कंपोज करो तो उसमें वो टेक्स्ट सेम आए। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहली चीज सिग्नेचर हम कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों, सिग्नेचर क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले राइट टॉप कॉर्नर पे सेटिंग्स का बटन है, you have to click on it. जब आप इस पे क्लिक करोगे दोस्तों आपकी सेटिंग्स खुल जाएंगी। अगर सेटिंग्स नहीं खुलती तो आपके पास जो बटन आएगा see all the settings, click on it. जब आप इसको क्लिक करोगे दोस्तों आपकी सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी। स्क्रॉल डाउन करोगे जब आप, तो वहां पे आपके पास ऑप्शन आएगा दोस्तों की सिग्नेचर पे आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करोगे। यहाँ पे जैसे मैं एक सिग्नेचर बना रहा हूँ, thanks and regards, ये सिग्नेचर का नाम है, आप कोई भी नाम रख सकते हो। Click on the create button. उसके बाद यहाँ पे मैं सिग्नेचर बना रहा हूं, thanks and regards. जैसे दोस्तों मैंने ये सिग्नेचर बनाया, thanks and regard engineer Mandeep mechanical engineer. तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लूंगा डिफॉल्टली कि thanks and regard signature he select हो जब मैं कोई ईमेल कंपोज करूं। तो उसके बाद दोस्तों I have to click on the save changes. Save changes पे जब मैं क्लिक करूंगा तो ये चेंजेस मेरी सेव हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों जैसे मैं कंपोज पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो कि जो मैंने सिग्नेचर बनाया था मेरी मेल में वो सिग्नेचर ऑटोमेटिकली आ गया है। इसका फायदा यह है दोस्तों कि जब भी आप किसी को कोई ईमेल सेंड करोगे तो आपके सिग्नेचर कभी चेंज नहीं होंगे, सेम सिग्नेचर आएगा। आप अपने अकॉर्डिंग अपना सिग्नेचर बना सकते हो दोस्तों।
दूसरा फीचर है दोस्तों अंडू का फीचर, अंडू एन ईमेल। दोस्तों अगर आपने कोई ईमेल सेंड कर दी और आपको लगता है कि आपने गलत ईमेल सेंड कर दी या उसमें आपने अटैचमेंट नहीं लगाई, तो दोस्तों आप अपनी ईमेल को अंडू कर सकते हो, रोल बैक कर सकते हो, वापस मंगवा सकते हो। ये फीचर बहुत इंपॉर्टेंट है और हम इसको बिल्कुल भी ignore नहीं कर सकते। That is the most important feature. Let's see how it use. Second feature है दोस्तों अंडू का। जैसे हम दोस्तों कोई कंपोज करते हैं मेल, कंपोज करके यहाँ पे हम मेल कर रहे हैं किसी को। अब दोस्तों जब आप इसको सेंड करते हो, सेंड करते हो, आपको गलती से सेंड हो गया तो आपके पास नीचे देखिए एक ऑप्शन आएगा सेंडिंग के बाद अंडू। अंडू पे जब आप क्लिक करोगे तो आपकी जो ईमेल है वो रोल बैक हो जाएगी, वो ईमेल वापस आ गई है देखिए यहाँ पे। तो इसमें आपको दोस्तों सिर्फ फाइव सेकंड्स मिलते हैं। इस टाइम को इंक्रीज करने के लिए आपको सेटिंग बटन पे क्लिक करना है, ओपन द सेटिंग. सेटिंग के जनरल टैब में अंडू सेंड, ये अंडू सेंड की ऑप्शन है। यहाँ पे send cancellation period is five seconds, यहाँ पे आप थर्टी सेकंड कर सकते हो। आपको यहाँ पे तीस सेकंड मिलेंगे अगर आपने कोई भी गलत मेल सेंड कर दी या फिर आपने ईमेल में कोई चीज पेंडिंग रह गई तो आपको रोल बैक करने के लिए। That is the most important feature. दोस्तों थर्ड फीचर है स्नूज। स्नूज जैसे हम अपने मोबाइल पे अलार्म लगाते हैं उसके बाद उसको स्नूज कर देते हैं। स्नूज का मतलब है दोस्तों यहाँ पे कि अगर आपको कोई ईमेल आई है और आपने वो ईमेल कल सुबह को रीड करनी है तो आप एक स्नूज लगा के वहां पे टाइम सेट कर दोगे कल सुबह का, जितने बजे भी आपने उसको देखना है, तो वो आपको रिमाइंड करवा देगा कि ये मेल आपने देखने के लिए रिमाइंडर लगाया था। तो that is the snooze feature. Let's see how it use. दोस्तों थर्ड ऑप्शन है स्नूज की ऑप्शन। जैसे आपकी कोई ईमेल है ये आप नेक्स्ट डे देखना चाहते हो तो राइट क्लिक करूंगा मैं ईमेल पे, स्नूज। स्नूज पे दोस्तों यहाँ पे मैं लेटर टुडे कर सकता हूँ, टुमारो, नेक्स्ट वीक और pick the date. Date pick करके जैसे मैंने कल इस ईमेल को देखना है तो थर्टीएथ सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे मैं टाइम सेलेक्ट करूंगा और सेव कर दूंगा इसको मैं। तो ये मेरी कन्वर्सेशन है जो स्नूज में चली गई। तो कल मुझे उसी टाइम पे ये रिमाइंड करवा देगा कि आपको ये ईमेल देखनी है। The fourth feature that is the confidential mode. Confidential mode वो होता है दोस्तों, कॉन्फिडेंशियल मोड में जैसे आप अपने ईमेल पे पासवर्ड लगाना चाहते हो या आप चाहते हो कि कुछ टाइम के बाद, एक दिन के बाद या कुछ टाइम के बाद वो ईमेल जिस बंदे के पास भी आपने भेजी है वहां से डिस्ट्रॉय हो जाए, खत्म हो जाए, तो उसके लिए हम यूज करते हैं confidential mode. Let's see how it use. अगला फीचर है दोस्तों कॉन्फिडेंशियल मोड। कॉन्फिडेंशियल मोड में जब आप कोई भी ईमेल कंपोज करते हो, एक ऑप्शन आती है बॉटम में, आप देख सकते हो एक लॉक बना हुआ है, इस पे जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको कॉन्फिडेंशियल मोड ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप सेट एक्सपिरेशन कर सकते हो कि आपकी मेल कब एक्सपायर हो। एक्सपायर इन वन डे, एक दिन के बाद आपकी जो मेल है वो आपके सेंडर जिसको आपने मेल भेजी है उसके इनबॉक्स से डिस्ट्रॉय हो जाएगी। पर दोस्तों इसमें एक और फीचर मिलता है, एसएमएस पासकोड। अगर आपके, आपने ईमेल सेंड किया है और आप चाहते हो कि विदाउट पासवर्ड वो ईमेल ओपन ना हो, तो you can click on it and set the password. तो आप जब सेंडर को पासवर्ड दोगे तभी वो ये ईमेल आपकी ओपन कर पाएगा। That is the most important feature जो आपको यूज करना चाहिए। The last one, that is the schedule email. Schedule email होता है दोस्तों, जैसे आपने कोई ईमेल है वो लेट नाइट भेजनी है या कल सुबह भेजनी है, तो आप एक ईमेल ड्राफ्ट कर लोगे और उसको शेड्यूल कर दोगे, टाइम उसमें सेट कर दोगे कि इतनी तारीख को इतने बजे ये ईमेल ऑटोमेटिकली सेंडर को चली जाए। तो उसके लिए हम यूज करते हैं शेड्यूल ईमेल दोस्तों। Let's see how it use. Next जो हमारा टॉपिक है that is the schedule email. Schedule email में दोस्तों जब हम ईमेल कंपोज करते हैं, कंपोज में सबसे पहले हमें लिखना है यहाँ पे सेंडर को जिसको हमने ईमेल सेंड करनी है। Next is the subject, next is the body. तो उसके बाद दोस्तों सेंड के बटन के पास एक डाउन एरो है, इस पे हम क्लिक करेंगे शेड्यूल सेंड। तो यहाँ पे हमसे शेड्यूल सेंड मांगेगा tomorrow morning, this afternoon, Monday morning, और पिक दी डेट। आप अपनी डे, डेट भी चूज कर सकते हो। जैसे मैंने थर्टी फर्स्ट को मेल भेजनी है और किस टाइम पे भेजनी है मैं उसको शेड्यूल कर दूंगा। जब मैं इस पे क्लिक करूंगा दोस्तों तो ये मेरी मेल है जो वो शेड्यूल हो जाएगी, शेड्यूलिंग सेंड। और आप इसको अनडू भी कर सकते हो और you can view the message also. Schedule में अगर आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको आ जाएगा send schedule for Monday May thirty first twelve twenty five P M. तो ऐसे आप अपनी ईमेल को शेड्यूल कर सकते हो। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से दोस्तों जो मेरी आगे आने वाली वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और जीमेल पार्ट टू जो मैं बनाना चाहता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको बहुत ही जल्द मिलेगा। दोस्तों अगर आपका कोई कमेंट है तो कृपया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you very much.